Hey guys, welcome to Resource Point. आज हम लोग डिस्कूस करेंगे वीसनाइस की करेंट अफर्स चोकि फेव मन्त की चल रही है तो हम लोग यहाँ पे economy देख रहे हैं तो economy में हमारी यहाँ पे digital payments ecosystem तब complete हो गया है आज हम लोग ARC और integrated ombudsman scheme के बारे में देखेंगे चले स्टार्ट करते हैं ombudsman scheme तो ARC देखते हैं इसका मतलब है asset reconstruction company इत मीज़ के नाम से समझने का कुशिश कीज़े कि ऐसे company जो की asset को reconstruct करेंगे फिर से बनाएगे ठीक है तो यह कैसी company है जो asset को reconstruct करेंगे तो कैसे asset को reconstruct करेंगे bad loan को वैसी loan जो की खराब हो चुकी है NPA means non-performing asset ऐसी asset को यहाँ पर फिर से reconstruct किया जाएगा जो की perform नहीं कर पा रहे है ठीक है loan दे दिया गया वो loan वापस recover नहीं हो रहा है बैंकों के पास तो वैसे loan को जो कि बैंकों का asset था लेकिन अब वो जब loan दे दिया गया तो वापस से वो बैंकों का asset वापस करने के लिए क्योंकि loan asset नहीं होता loan में जो interest आता है वो bank के पास होता है ठीक है तो bank जो loan देती है वो interest के लालच में देती है कि interest के थ्रू जो है उनका bank में जो है February मन पे 2021 और 2022 का तो इसमें बात की गई है कि new ARC और bad bank बनाना है जिससे कि जितनी भी over existing जो यहाँ पर bad loan है उसको यहाँ पर consolidate किया जाएगा यानि कि इसको कम करने की बात की जा रही है proposal में क्या है कि bad bank और जो ARC है वो proposed किया गया है budget में जो कि bankों के द्वारा sit up किया जाएगा अब यह चीज़े धियान रखनी है कि जो ARC company यह बनाई जाएगी यह bankों के द्वारा बनाई जाएगी चाहे वो state owned bank हो या फिर private sector bank हो यहाँ पर सरकार के तरफ से कोई भी equity contribution नहीं होगा ठीक है वही अगर हमनों सरकार की बात करें तो वो यहाँ पर sovereign guarantee दे सकते है कि हाँ वो यहाँ पर जो भी regulatory requirement की जरुरत होगी वो यहाँ पर पूरा करेंगे यानि कि company को regulate करने के लिए जो भी जरुरत होगी वो सरकार पूरी करेंगी लेकिन अगर उस company को आपका establish करने के लिए setup करने के लिए किसी भी तरीके का पैसे की जरुरत है तो सरकार उसमें help नहीं करेगी ठीक है वो RBI को करना होगा sorry bank को करना होगा चाहे वो state owned bank हो या फिर private sector bank को साथ ही आप देखो कि यह asset management company होगे जो कि जितने भी bad asset को जो sell किया जाएगा या फिर manage किया जाएगा asset management company यहाँ पर होगे जो कि fund को manage करेंगे जो भी individual का fund है या फिर company का fund है और साथ ही साथ यहाँ पर well-timed investment decision भी होगा यानि कि जो भी client है ना उनके तरफ से यह बताया जाएगा कि वो कब और किस समय में वो investment करना चाहेंगे और उनका decision क्या है जिससे कि उनका finance और portfolio बेटर तरीके से increase हो यानि कि आप समझो कि जब भी आप mutual fund में invest करने जाते हो तो आप उसका क्या मतलब होता है कि आपके पास जो भी पैसे है जो भी asset है आप उसको बेटर तरीके से manage करना चाह रहे हो आप चाह रहे हो कि आगे चलकर जब वो mature हो आपके पास जब उसकी interest के साथ जो पैसे आए उसको आप आगे चलकर अपने future में जो है invest करो उसको अच्छी तरीके से आप खर्च कर सको है की नी तो वही चीज है कि यहाँ पर asset जो reconstruction company है इसके अंदर एक management company भी होगी यह क्या करेगी न कि जितनी भी asset है उसको manage करने के बारे है वो client को बताया जाएगा client जब बताएंगे कि उनकी decision क्या है तो उसकी basis पर उनको बताया जाएगा कि वो अपने asset को कैसे manage करे fine यहाँ पर जो stressed asset है ऐसे asset है जो कि इसके उपर बहुत stress है ठीक है तो उसको resolve करना है और वो आप देख सकते हैं 2 से 2.5 lakh करोर तक का है जो कि अभी तक unresolved है अगर हम लो 70 large account के बारे में देखे तो जितने भी bank account है उसमें से 70 large account है जिसकी कि यहाँ पर 2 से 2.5 lakh करो और अभी तक unresolved है ऐसी यहाँ पर stressed asset है तो यह सब एक ही बात है होते हैं चाहें bad loan बोलो, stressed asset बोलो non-performing asset बोलो ठीक है साथी जो transfer है stressed asset का ARC company में करना है वो net book value में होगा तो जो पूरा आपका value होता है यानि कि net book value है पूरी तरीके से एक bank का उठाय जाएगा माल लिजे कि bank of India है कोई एक branch का है उसका अगर उठाय जाएगा तो total तरीके से देखा जाएगा कि हाँ कितने लोग है कितने यहाँ पर bank account के लोग है उनके द्वारा कितना यहाँ पर loan लिया गया है और कितना टाइम था loan repayment करने का और कबसे उनका जो loan है वो अभी तक repayment नहीं किया और कितना loan है तो यह क्या होता पूरा book value होता है तो इस तरीके से पूरा net book value यानि कि जितनी भी bankों का यहाँ पर total है उन सबका एक साथ लेकर जो है यह transfer किया जाएगा यह company को दिया जाएगा यह जो bank है यह आपका 15% cash लेगी और 85% जो यहाँ पर security receipt है यह चीज़े यहाँ पर ली जाएगी वो भी bad bank को और यह क्या होगा यह ARC को sold करके होगा यानि कि बेज करके होगा जितनी भी यहाँ पर जो कर्ज है बैंकों का बैंक अपना कर्ज किसको दे देंगे यह company को दे देंगे कि ले भाई तू इसको सम्हाल ठीक है यह वाली बाते हो जाएगी कि company अब यहाँ पर bank का जो यहाँ पर कर्जा था और 85% security receipt मिलेगा यह जो structure है ना इससे आप देखो जो stressed asset का जो load है बैंकों के उपर और bank का जो balance sheet है यानि कि एक महिने का यहाँ पर आपका bank का balance sheet होता है जिनको हफते हफते में इसको clear करना होता है कोई भी bank को अच्छा bank तभी कहा जाता है जब उनके पास जो है पैसे capital होते है और उनका loan कम होता है loan recover ज़्यादा होता है rate और loan recover जो loss है वो कम होना चाहिए और उनके पास capital होनी चाहिए total जो deposit है वो अच्छा खासा होना चाहिए तो उनका balance sheet बेटर होता है और उस bank को अच्छा का आ जाता है हाँ ये bank जो है ना चलने के condition में डूबेगा नहीं तो उसको क्या करना होता है balance sheet अपना maintain करना होता है अब balance sheet में हर एक bank को दिखाना पड़ता है कि उनका NPA इतना जादा है यानि कि उनका जो loan है वो इतना जादा है उनका loan recover जो rate है वो बहुत slow है तो इससे क्या होता है बैंकों की reputation कम होती है लोगों का trust चला जाता अगर लोगों के बीच में ये बात है फैल गई तो तो ये सारे चीजों को कम करने के लिए यहाँ पर alternative लाया गया है और जो bank का load है क्योंकि bank के पास तो बहुत सारे काम है यही तो काम नहीं है तो bank का load यहाँ पर कम हो पाएगा और यह जो यहाँ पर काम है इससे को resolve करने का यह काम अब यहाँ पर यह company करेंगे अब देख लेते company के बारे में कि इनका क्या क्या काम है और यह कैसे इनको establish किया जाएगा तो यह है asset reconstruction company यह फिर bad bank यह दोनों एक ही नाम है यह special type of financial institution होंगे जो कि जितने भी यहाँ पर करज होंगे bank के उसको वो purchase करेंगे mutually agreed value में और attempt करेंगे कि वो जो भी गर्ज है उसको यहाँ पर recover करें और एक bad bank यानि कि profit यहाँ पर उनको लेकर आना है अपना काम वो इस तरीके से करेंगे कि उनको profit हो अगर वो यहाँ पर manage कर पाए यानि कि जितनी भी loan है और वो इनको बेच पाए higher price जितना उनको paid किया गया था यानि कि जितना यह commercial bank कि थो यह loan को pay किया गया था उससे जादा यह price में अगर इस loan को बेच पाए तो यानि क्या होगा यह bad bank को profit होगा यह bad bank अब क्या करेंगे loan लेंगे माल लिजे कि एक करोर का loan जो है यह bank of India से लिया गया था bank of India का यह 1 crore का loan वापस नहीं आया bank of India क्या कर दिये ARC को दे दिये अब यह ARC क्या करेगा कि एक करोर के loan को यहाँ पर interest bank of India के द्वारा कितना दिया गया था तो माली जे 2% का यहाँ पर interest दिया गया था जो कि यह वापस आया ही नहीं है अब ARC क्या करेंगे ना यह 1 crore का loan को जो है वो यहाँ पर 4% के जो interest rate है उसके साथ यह बेच देंगे अगर यह बेच दिये यहाँ पर तो यहाँ पर क्या होगा ना कि यहाँ पर ARC को फायदा होगा यानि कि यहाँ पर profit होगा तो यही चीज़े कही जारी कि अगर यह इनका operation अच्छे तरीके से profit हो पाएगा अगर वो loan को higher price में बेचेंगे जितना commercial bank के द्वारा बेचा गया था अब हमारे हाँ एक कमीटी थी 1991 की जो हम लोग नर्शीमन कमीटी कहतें यह first है क्योंकि दो कमीटी है नर्शीमन कमीटी first and second तो यह first है जिनके द्वारे यह पहली बार कहा गया था कि हमारे हाँ इस bad loan से recover करने के लिए एक central asset reconstruction fund यहाँ पे create करना जरूरी है जिससे कि जो बैंक जो कि आपका 2002 में setup हुआ था और चार बैंकों के द्वारे यह बनाया गया था SBI है ICIC bank है PNB है और IDBI bank है ठीक है 15% यहाँ पर maintain करके रखे आप देखिए यहाँ पर ARC का जो capital education है वह आपको ज्यादा देखने को मिल रहा है 15% है बैंकों को कितना मानना पड़ता है तो बैंकों को 8% यह वो मान कर चलते है capital adequacy risk rated asset होता क्या है माननी जब बैंकों का जो है एक bank of India मैं तो इसके पीछे ही पड़ गई नहीं चलिए example आपको कुछ समझाने के लिए लेती हो एक bank of India का एक branch है जिसकी total asset जो है 100 crore है तीक है अब यहाँ पे 100 crore का जो बैंकों के पास total asset होता है यह asset जो है आप देखो कि CRR के form में रखना होता है 3% RBI के साथ साथ ही SLR के form में रखना होता है तीक है और बागी यह loan के form में निकाल देते है लेकिन फिर भी bank डूबे ना उसकी लिए जो है यहाँ पे 8% का capital adequacy risk rated asset यहाँ पे रखना होता है बैंकों को अब यह 8% कैसे decide होता है तो माल लीजे कि यहाँ पे जितना भी चला गया अब यहाँ पे bankों के पास जो total asset है वो 80 crore बच गया है तीक है यह सारा ताम जाम करके ताम जाम करके जो है यह bank सोचे है कि 60 crore को जो है loan में निकाल देना है और 20 crore रखना है कुछ और काम भी होता है तो 60 crore loan में निकाल देना है तो 60 crore में से वो यहाँ पे 60 crore total loan थोड़ी दे देंगे वो यहाँ पे loan देने का भी चो target रखते है वो इसमें से भी 8% बचा कर चलते है कि 8% रख लेते हैं बाकी का यहाँ पे जो आपका 52% है उसको loan में निकाल देते है तो यह चीज़े होती है कि कितना total asset है और उसमें से risk कितना है क्योंकि यह 52% जो loan दिया जा रहा है क्या पता इससे वापस आपाएगा कि नहीं आपाएगा तो थोड़ा सा पैसा bank अपने पास 8% रख लेते हैं यह RBI बोलती है कि आप 8% रख लो और मेली यह आप देखो कि बेसल 3 norms होते जिसके basis में यह डिसाइड होता है कि बैंको को कितना यह मानना है तो हमारे इंडिया में 8% माना जाता है अब यह जो risk है यह risk आप देखो क्योंकि यह जो ARC Company है इसमें risk ज्यादा होंगे तो यहाँ पर रिस्क ज्यादा होंगे तो उनको आपने पास capital asset ज्यादा रखना होगा इसलिए 15% रखा गया है अब यहां पर हमारे है 2016 में इंसल्वेंसी और बैंकरप्सी कोड भी आया था जिसमें कि यहां पर एरसी को अलाव किया गया था कि वह अपने एक्वीटी को एक्वार कर सकते हैं अब लेत देट को एक्वीटी में कनवॉर्ट करके माल लीज़े कि कोई भी लोग अगर लोन लेतें तो वो अंको रोगने रु्छ या ठी घी जबाहत डालो बैंक्रप्सी कोड बहुत अच्छे तरीके से काम करें बट अभी ये कोवेट के टाइम में इनको हाल्ट कर दिया गया था रोक दिया गया था इनका काम का क्योंकि इस तो ऐसे भी डूब रही है क्योंकि बहुत जादा एकॉनमिक लॉस हो रहा है और ग्रोथ भी हमारा डाउन हो रहा है तो कंपटी को भी लॉसस हो रही है तो जो इंसॉलवेंसी और बैंक्रप्सी कोड है इनका काम ही यह है कि जो कंपनी डूब रही है न उनको बचाना तिक डूबने नहीं देना है क्योंकि आई एल एन एफस आप देखियोंगे यह ऐसी कंपनी थी जो कि बहुत से अपनी रेटिंग दिखाती है और अंदर ही अंदर वो करजे में डूब रही है वैसे डूबने नहीं देना है हर कंपनी का एक आच्छे तरीके से उनको लेकर चलना है जब से यह सारफेसी एक्ट आया है तो बहुत सारे जो ए आर्सी कंपनी है वो एक्जिस्टेंस में आया ठीक है तो यह एक प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है कि जो पहले से है वो अभी कि जो भी यहां पे बने है उसमें डील नहीं हो पा रहा है slow resolution देखने को मिल रहा है बहुत सारे commercial loan ऐसे हैं जो की group of 8 और 10 banks के द्वारा grant किये गए तो इतने existing resolution mechanism में कुछ जो bank है वो typically oppose कर रहे है इस तरीके का resolution का क्योंकि काफी difference है आप देखो 8-10 bank मिलकर यह इस तरीके का company तो बना रहे है लेकिन किसी bank में ज्यादा NPA होगा किसी bank मे कम MPA होगा तो यह क्या होता है कि इसमें आपका difference देखने को मिल रहा है इसलिए यहाँ पर कुछ bank जो है इस तरीके के ARC company को oppose करते हैं वो यहाँ पर establish नहीं करना चाहते है तो यह problem देखने को मिलते हैं अब देखते हैं कि क्यों ARC की ही जरूरत पड़ी क्या हम लग कुछ औ बैट लोन का consolidation और जो issue है बैट लोन का बढ़ने का जो issue है उसको देखते वे यह बहुत जादा जरूरी हुआ कि ARC company हम लोग बनाए अब देखिए जो आम जनता लेकर जो लोन भाग जाती है लोन नहीं repay करते तो वो बात अलग है लेकिन हमारे हाँ ऐसे महान पुरूश भी इनके कारण जो है इस्तिती बहुत खराब हो गई हमारे इंडिया में आप देखो कहां 2020 में 7.5% यहां पे gross advances था जो कि sharply increase वाता NPA का लेकिन वहीं आप देखो कि यह 2021 में और बढ़ गया at least 13.5 हो चुका है तो यह हमारे हां बढ़ते ही जा रहा है तो बढ़ते जा रहा है त जो stressed asset बढ़ते जा रहा है उसको handle भी कर पा रहा है तो यह भी बेटर तरीके से काम करते ही जा रहा है insolvency and bankruptcy code बट फिर भी एक ऐसा हम लोग को company की जरूत है जो one time exceptional resolution mechanism लेकर रहा है तो इसलिए हम लोग ARC company के तरफ बढ़ रहे है साथी बैंकों का button बहुत बढ़ते जा रह देंकि ARC से क्या होगा कि हमारे जो entrepreneurship की जो यहाँ पर confidence है वो बढ़ पाएगी other option भी मिल पाता है कि कैसे bankruptcy और insolvency को जो है यहाँ पर file करना है अगर stress का time आ रहा है तो यह सारे conditions है और यह सारे ऐसे conditions है जिससे की ARC की ज़ुरत बढ़ी क्या क्या challenges है ऐसा तो नहीं है कि ARC ब रहे है bad assets है वो भी government owned जो public sectors bank है to be government backed ARC है तो इनका shifting देखने को मिल रहा है bad assets है may not is the bad loan crisis यानि कि कई बार आप देखो कि यह ऐसा काम नहीं कर पारे बोले तो थे कि वो recover कर देंगे बट recover हो नहीं पा रहा है साथी साथ आप देखो कि जो public sectors bank है वो bureaucrats के द्वारा manage किया जा र सके तो कई बार यहां पर इनके कारण भी problem हो रही है huge risk है moral hazard का यह जो safety net है ना यानि कि bad bank के द्वारा जो provide किया गया है commercial bank को यह जादा से जादा reason हो रहा है जिससे कि यह काम better तरीके से नहीं कर पा रहे है तो bad loan crisis भी देखने को मिल रहा है okay way ahead में बताया गया है कि India की जो past experiment bad bank के साथ यह failure के साथ ही खतम हो चुका है क्योंकि crucial design imperatives आपको देखने को मिलेगा कि किस तरीके से इनको काम करना चाहिए इस चीज़ को ignore कर दिया गया है जो new ARC है यह address करेगी जो भी आज करेगी जितनी भी यहां पर bad bank का जो issues निकल कर आया है वो काम नहीं कर पाया है तो उस चीज़ों को यहां पर address किया जाएगा by implementing और यहां पर setup किया जाएगा new ARC को यह जरूरत है आज की date में क्यूंकि आप देखो जादा से जादा दात रहेंगे existing ARC से तो वो यहां पर deal कर पाएंगे bad loan को smoothly तो यह देखें different different तरीके से कर पाएंगे जैसे आप देखो कि Malaysia क experiment है यहां पर जो Asian crisis हुई थी तो Malaysia के experiment को हम लोग यहां पर अपने तरफ से भी लेकर आएंगे जैसे Malaysia का क्या था कि वो अच्छे तरीके से effective management किये थे ARC जो है वो यहां पर meant किया गया था seasons जो जितना distress debt management था यानि कि एक season के द्वारा यहां पर किया था कि एक season जैसे आपका summer हो गया मौनसून हो गया या फिर आपका winter हो गया तो यह season के through आपका जितना भी एक season में जितना debt है उसको यह recover करते गए तो एक phase manner में यह recover किये तो management बहुत अच्छा था second था कि fair price रहा asset purchase करने का यानि कि आप देखो जो कहा जा रहा है कि यहां पर ARC के द्वारा जो यह बेचेंगे तो जाधा price में बेचेंगे तो यह तो मैं आपको बताई कि हां 2% का 4% में देंगे लेकिन कि आप अधा 2% का 20% में बेचना चाहें तो यहा अगर उनका 4 क्रोर का लोन है ना तो वो 5 क्रोर भी बता देते हैं कि चलो ठीक है मेरा पैसा रिकवर कर गाएंगे तो 1 क्रोर का फाइदा हो जाएगा बैंकों को बट यह भी कई न कई प्रॉब्लम देखने को मिलता है तो fair price ही यहां पर आपका जो है ट्रांसफर करना है जो जो है new budget में new ARC ला रहे है उसमें हम लोग implement करेंगे साथी closing regulatory gap भी रखा गया है surface act और IBC के बीच में लेकिन यहां पर allow किया गया है कि जो ARC है वो यहां पर equity को directly company से ही वो बेच कर जो है उसको acquire कर सकते है और IBC के ही अंदर तो थोड़ा सा आप देखो कि एक gap टाइप का है स साथी distressed जो यहां पर loan sales trading platform है उसको setup किया जाएगा जिससे कि जो bid है NPA के लिए कि कौन इसको purchase करना चाहते better price के लिए तो वो हम लोग जो है इस तरीके का platform से जो sell trading platform है उससे हम लोग यहां पर अच्छे bidders को लेकर आप आपाएंगे साथी government का reform भी करना है bank में जरूरत है कि critical governance जो pillars है उसको reform करने की जरूरत है जिससे के एक बेटर तरीके का risk management bank अपने आप कर सके financial institution में हो, auditor में हो, board में हो, rating agencies में हो तो इस तरीके से होना चाहिए साथी public sectors bank जो है उनको भी professional autonomy provide करना चाहिए और level playing field हो कि वो अपने private sectors counterpart के साथ जो है बेटर तरीके से काम कर सके तो य लेकिन अब यह देखते हैं, surface act के बारे में देख लीजें, जो 2002 का है, securitization and reconstruction of financial assets and enforcement of security interest ठीक है, surface act जो की reconstruct करेंगे, जो bad asset है और non performing है बिना court के interventions है, यानि की court में जाने की जरूरत नहीं है, यह अपने आप जो है resolve करने का कोशिश करेंगे, यहाँ पर ARC को mandate किया गया था, क यहाँ पर securitization करेंगे और asset को reconstruct करेंगे, वो भी bad asset का, तो यह चीज़े surface act के थूरू ARC construction के लिए allow किया गया था, ठीक है, साथ ही आप देखो कि insolvency and bankruptcy code क्या है, तो यह time bound है, सबसे अच्छी बात इनकी यह है, कि यह 60 days, 180 days, इस तरीके से यह काम करते हैं किसी भी loan को recover करन अब bad loan देखें कि क्या होता है और इसको categorize भी किया गया है, तो इस तरीके से समझें कि bad loan या फिर bad debt, यानि कि कर्ज, यह एक amount है, जो कि creditor के उपर है, और यह unlikely to be paid है, यानि कि आप तो समझे रहें कि loan लेकर भागे वापस से bank को दिये नहीं, simple है, तिक है, अब आप देखो तो as per RBI देखें, तो NPA या फिर bad loan जो है, यह कौन सा होता है, RBI के according, तो कोई भी commercial loan जो कि आपका 90 दिन से जाधा overdue हो चुका है, और consumer loan जो कि आपका 180 दे से जाधा overdue हो चुका है, commercial loan यानि कि जो commercial purpose के लिए अगर लोन लिया गया है, तो 90 दिन, 3 महिने, और अगर कोई individual loan ल कि एक साल से कम या एक साल से आपका, एक साल तक हो जाए NPA, तो इसको हम लोग बोलते हैं, substandard NPA, doubtful है, यानि कि जब आपका 1 साल से ज्यादा हो जाए, तो यह doubtful होता है कि आप ये loan वापस recover होगा कि ने, loss asset है, यानि कि माल लिया जाता है, कि अब ये जो है loan वापस नहीं तो इस तरीके से कैटेकराइज किया जाता है कि NPA में भी ये तीन कैटेगरी होती है ठीक है अगर इंट्रेस्ट और इंस्टॉल्मेंट और प्रिंसिपल जो है अगर वो ओवर्ड्यू रहा है दो हार्वेस्ट फीजन तक तब इसको NPA डिकलेर रखिया जाता है यानि कि अगर सारे कैटेगरी के लिए सेम क्राइटेरिया है तो ये गलत है अगरिकल्चर लोन के लिए आप देखने है जब तो हार्वेस्ट सीजन क्रॉस हो जाए तब इसको NPA माना जाता है यानि कि आप देखो कि अगर ये रवी सीजन है तो रवी सीजन आपका विंटर में स्टार्ट होता है औक्तूबर से चलेगा ये आपका मार्स तक रहेगा और वही अगर खरीब सीजन की बात करें तो ये अभी जून से स्टार्ट होगा और साथी साथ आपका ये सेप्टेंबर इंड तक रहेगा तो ये तो आप देख लो कि इतना इतना महीने यानिकि ऑक्टूबर दो साल से एकसीड नहीं होना चाहिए ये भी चीज़े कही गई है और ठाड एक और प्रियेड है मार्स से लेकर जो आपको ये जून के बीच में देखने को मिलता है इसको जायत कहते है जिसमें आपका कुई किमबर होता है खीरे वगेरा वाटरमेलन वगेरा ये सारे चीज तो आपके माइंड में हर एक टॉपिक ये क्लियर हो चुका होगा रिगार्डिंग ए आर सी कंपनी तो आज के लिए बस इतनी ही रखते हैं नेक्स हम लोग देख लेंगे ये इंटिग्रेटेड ओंबूर्समें और ओंबूर्समें स्कीम के बारे में है तो एक दिन में एक ह आपको दो वीडियो प्रोवाइड कर रही हूँ तो इसलिए थोड़ा सा कम ही रखती हूँ इसको आपका टॉपिक वाइस जो है इसको कवर करा देती हूँ जिससे कि आपका में सांसा राइटिंग में और प्रलेंस की वी क्वेशन यहां से बनेगा तो आपको कहीं से भी प तैकि यहां, हम आपका प्रलेंस की।